हर महिला अपने जीवन में कुछ ना कुछ करना चाहती है, कुछ बनना चाहती है, अपने पैरों पे खड़ी होना चाहती है। सब महिलाओं का होता है कि उनकी मुट्ठी बंद हो, यानी कि वो कुछ कमाएं, घर में हेल्प कर पाएं। और कहीं ना कहीं कुछ महिलाएं पीछे रह जाती हैं इस फील्ड में। क्यों? क्योंकि उन्होंने इतनी शिक्षा ग्रहण नहीं की होती है, या तो उनकी कम एज में शादी कर दी गई होती है, या फिर उनके पेरेंट्स ने उनको नहीं पढ़ाया होता है। क्योंकि पेरेंट्स की ना कुछ ऐसी ऐसी सोच होती है कि जितना खर्चा हम बेटी की शादी में करेंगे और उतना ही खर्चा फिर हम पढ़ाई में करेंगे तो हमें क्या फायदा होगा। हम, क्योंकि लड़की तो पढ़ लिख के दूसरे घर चली जाएगी और दूसरे घर पे अगर वो काम भी करेगी तो मतलब वहां मुनाफा, वहां पे उनको फायदा होगा, हमें क्या होगा। बहुत सारे हम इंडियंस पे, हमारे इंडिया में बहुत सारे पेरेंट्स की सोच आज भी ऐसी ही है कि बेटियों पे हम क्यों खर्चा करें, बेटी तो दूसरे का धन होती है, पराया धन होती है, हम उतना ही उन्हें पढ़ाएं जितना कि उनकी शादी हो जाए, ज्यादा क्या पढ़ाना लिखाना। अब तो बहुत ज्यादा माहौल बदल गया है, लेकिन हमें पता है कि हमारी परवरिश जिस समय में हुई थी तो हम बहुत सारी लड़कियों को ऐसा देखते थे कि उनकी शादी बहुत कम उम्र में हो जाया करती थी और वो पढ़ी लिखी, मतलब वो पढ़ना चाहती थी लेकिन उनके पेरेंट्स उनको इतना नहीं पढ़ाते थे। क्यों? क्योंकि उनको ऐसा लगता था कि अगर लड़की ज़्यादा पढ़ लिख जाएगी तो उनको लड़का नहीं मिलेगा, और लड़का नहीं मिलेगा तो भाई दिक्कत तो आएगी आएगी। और लड़के की डिमांड भी उस समय काफ़ी हुआ करती थी, यानी कि जिसको कि हम दहेज बोलते हैं। तो पेरेंट्स क्या करें तो करें क्या, उनको ही रहता था कि या तो बेटी की शादी धूमधाम से कर दें या बेटी को पढ़ा ही दें। इतना पेरेंट्स की सोच नहीं होती थी कि शादी करने से ज़्यादा जरूरी होता है लड़की को पढ़ाना लिखाना। और इस वजह से बहुत सारी लड़कियां का, बहुत सारी लड़कियों का जो सपना होता है ना जॉब करने का, अपने पैरों पे खड़ा होने का, वो कहीं ना कहीं दब के रह जाता है, क्योंकि उस समय पे लड़कियां नहीं बोल पाती थी। और आज भी कहीं ना कहीं ऐसा माहौल है, लेकिन बहुत हद तक बदल चुका है। आज के पेरेंट्स ये चाहते हैं कि उनकी बेटी सबसे पहले अपने पैरों पे खड़ी हो, तब जाके लाइफ में हम बाकी चीजें हों बच्ची के, मतलब तब जाके हम अपनी बेटी की शादी करें। अगर आप पढ़े लिखे नहीं हैं, बहुत सारी हमारी महिलाएं, बहुत सारी हमारी बहनें पढ़ी लिखी नहीं होती हैं और वो कुछ अपनी लाइफ में करना चाहती हैं, अपने पैरों पे खड़ा होना चाहती हैं, तो वो क्या करें? तो दोस्तों कुछ ऐसे हम आपको चीजें बताएंगे जो कि आप कम पढ़ी लिखी हैं तो कर सकती हैं और जिससे कि आपका जीवन भी बदल सकता है। अगर आप कड़ी मेहनत से करती हैं, आप वाकई अगर अपनी लाइफ में कुछ करना चाहती हैं, आप चाहती हैं कि आप अपने पैरों पे खड़ी हो जाएं, तो दोस्तों मेहनत कभी भी शुरू की जा सकती है, कैरियर कभी भी बनाया जा सकता है। अब हमारे साथ पास्ट में क्या किया, पेरेंट्स ने हमें पढ़ाया या नहीं पढ़ाया, या उन्होंने इस काबिल बनाया या नहीं बनाया, उस बात को सोचकर आप अपना प्रेजेंट खराब ना करें। फ्यूचर में आप अपनी मेहनत से अपने फ्यूचर को अच्छा करें और प्रेजेंट को भी अच्छा आप कर सकती हैं। देखिए, हम पास्ट को नहीं बदल सकते हैं, लेकिन हम अपना प्रेजेंट अच्छा कर सकते हैं, फ्यूचर अच्छा कर सकते हैं, और वो हम अच्छा कर सकते हैं अपनी मेहनत से। अपने ऊपर विश्वास रखिए कि हाँ मैं कर सकती हूँ।
सबसे पहले ना, सबसे पहले महिला के अंदर से आवाज आनी बहुत ज्यादा जरूरी होती है। सबसे पहले अंदर से आवाज आनी जरूरी होती है कि हमें अपनी लाइफ में कुछ करना है, कुछ बनना है, हेल्प करनी है हमें अपने परिवार में, अपने बच्चों के लिए अच्छा भविष्य सजोना है, उन्हें अच्छी शिक्षा देनी है और हमें कुछ कमाना है। अगर आपके अंदर हुनर है तो उस हुनर को आगे तक लेके जाइए। बस अपने एम को पाने के लिए ना चल पड़िए। देखिए दोस्तों, चलना तो अकेले ही पड़ता है, कारवां तो बाद में पीछे से बनता है। जब आप अकेले कामयाब होते हो ना तो आपकी वाहवाही वाहवाही करने वाले पीछे लोगों की भीड़ लग जाती है। आपकी मेहनत किसी को नहीं दिखती, लेकिन आपकी सफलता सबको दिखती है। मेहनत इतनी खामोशी से कीजिए कि आपकी सफलता शोर मचा दे। तो चलिए बताते हैं वो कौन से ऐसे व्यवसाय हैं जो कि आप बहनें कर सकती हैं अगर आप कम पढ़ी लिखी हैं तो। कोई टेंशन की बात नहीं है, कम पढ़ी लिखी है लेकिन आप फिर भी अपने पैरों पे खड़ी हो सकती हैं। तो दोस्तों नंबर एक है पार्लर का। अगर आपको शौक है, देखिए शौक होना भी ना बहुत ज्यादा जरूरी होता है, बिना शौक के कुछ नहीं होता। हम देखिए दो चीजें ना, दो चीज होनी हमारी लाइफ में बहुत जरूरी है। एक, एक तो हमें लाइफ में कुछ करना है, जज्बा, और दूसरा आपका शौक। अगर आपके अंदर दोनों ही चीजें हैं फिर तो कहना ही क्या। या फिर आपके अंदर एक जज्बा है कि मुझे कुछ करना है, या फिर आपके अंदर शौक होना बहुत जरूरी है। जब शौक होता है ना तो वो कहीं ना कहीं से आता है हमारे अंदर से बाहर निकल के। तो आप इस तरीके से ना अपनी फैमिली को सपोर्ट कर सकती हैं। पार्लर आप कोर्स कर लीजिए, थ्री मंथ्स के कोर्स होते हैं, सिक्स मंथ के होते हैं। आपके नज़दीक में जहाँ पे भी बड़ा पार्लर है वहाँ पे जाके सीखिए, कोर्स कीजिए और फिर आप अपने घर पे भी बहुत कम पैसों में पार्लर जो है खोल सकती हैं। ज़्यादा इसमें खर्चा नहीं होता है, उतना ही सामान रखिए जितना ज़रूरी है। सबसे पहले ज़रूरी होता है अपनी इमेज को बनाना, सबसे पहले ज़रूरी होता है अपने व्यवहार अच्छा करना, क्योंकि देखिए अगर व्यवहार अच्छा होता है ना तो लोग उसी के पास आते हैं काम को कराने के लिए। आप अपना ही देख लीजिए, आप उसी पार्लर पे जाती हैं ना जहाँ पे आपको अच्छे से ट्रीट किया जाता है, आपके साथ अच्छा व्यवहार किया जाता है, आप वहीं जाती हैं ना। एक दर्जी और एक टेलर, महिलाएं कभी भी नहीं बदलती हैं। हाँ वो बात अलग है कि आप कहीं और रहने लगे लगे हो तो ये दो चीज हम महिलाएं सबसे पहले जाके ढूंढती हैं कि कहाँ पे अच्छे से डील किया जाता है, कहाँ पे अच्छे से व्यवहार होता है, कहाँ पे अच्छे से काम होता है। आपको काम पसंद आना चाहिए, पैसे वगैरह सब चीज बाद में देखी जाती है। अगर आपको इंसान का व्यवहार पसंद आ गया, उसका काम पसंद आ गया, तो आप कितनी दूर से चल के आप उस दुकान पे ही जाएंगे। होता है ऐसा, और आपने देखा ही होगा, कमेंट करके जरूर बताइएगा। इन दो चीजों को ना लोग कभी नहीं बदलते। तो दोस्तों ये वो व्यवसाय हैं जिनको कि हम जिन जिनके लिए ज्यादा शिक्षा की जरूरत नहीं है। अगर आप कम पढ़ी लिखी हैं ना तो आप पार्लर में बहुत अच्छा नाम कमा सकती हैं, बहुत अच्छी पहचान कमा सकती हैं। अगर आपके पास इतने पैसे नहीं हैं कि आप अपना पार्लर खोल सकें, तो जहां से आपने पार्लर सीखा है वहां पे आप कुछ दिन काम करके अच्छी रकम इकट्ठा करके आप छोटा सा पार्लर अपने घर से ही स्टार्ट कर सकती हैं। कम रेट रखिए, स्टार्टिंग में कम रेट रखिए और अपनी पहचान बनाने की कोशिश कीजिए। आपकी पहचान अगर अच्छी बन जाएगी ना तो वही दो दो तीन लोग आपके पास आ रहे हैं ना, वो दस लोगों को बाहर जाके बताएँगे और आपके ग्राहक बढ़ेंगे। आपके ग्राहक बढ़ेंगे तो आपका काम बड़ा होगा और धीरे धीरे करके ना आप बहुत ऊंचाइयों तक छू जाएँगी। तो आपको सबसे पहले अपने ऊपर विश्वास रखना है, अपने अपने फील्ड में आपको एक्सपर्ट होना है। ये चीज बहुत जरूरी है कि आप जिस भी फील्ड में जा रहे हो उस फील्ड में आपको महारत हासिल करनी है और अपने ऊपर विश्वास रखिए कि आप बहुत अच्छा कर रही हैं और सफलता धीरे धीरे ही मिलती है, एकदम से सब चीजें ठीक नहीं होती हैं, लेकिन विश्वास रखिए कि एक दिन जरूर से सब अच्छा होगा। तो ये व्यवसाय सबसे बेस्ट है कम पढ़ी लिखी महिलाओं के लिए। वैसे तो आजकल इसको बहुत ज्यादा पढ़ी लिखे लोग भी इस व्यवसाय में आ रहे हैं, पूरा फुल ट्रेंड होकर बड़े बड़े कोर्स करके। ये बहुत अच्छा व्यवसाय है महिलाओं के लिए। घर में काम भी संभाल रही हैं, बच्चे भी देख रही हैं। सबसे बड़ी बात है कि कहीं जाने की जरूरत नहीं है। अगर आपके पास घर में जगह है तो घर से ही हर काम कीजिए। ये ये रियली में ना बहुत ज्यादा पसंद किए जाने वाला सबसे बड़ा व्यवसाय है महिलाओं के लिए। और नंबर दो है स्टिचिंग। अगर आपको शौक है स्टिचिंग का, आपको थोड़ी बहुत पहले से आती है और आप चाहती हैं कि भाई अपने घर में योगदान दें, अपने पैरों पे खड़ी हो जाएं आप, तो अपने बिल्कुल आप उसमें परफेक्ट हो जाइए और घर से स्टार्ट कर दीजिए। लेकिन वही बात है कि स्टार्टिंग में स्टिचिंग जो भी आप काम कर रही हैं उसका रेट कम रखिए। एकदम जो आपका जो बहुत पुराने टेलर है या बहुत पुराने पार्लर है उनके बराबर आप रेट स्टार्टिंग में ना करिए, क्योंकि देखिए स्टार्टिंग में इमेज बनाने की बात होती है, हमें अच्छी सर्विस प्रोवाइड करने की बात होती है। तो जब धीरे धीरे आपका नाम बनेगा, आपको लोग जानने लगेंगे, तो एक रेट फिक्स कर दीजिए और बस। और वही काम स्टिचिंग में है, आप अच्छे इस चीज में नाम कमा सकती हैं, अच्छे टेलर बन सकती हैं आप। लेकिन शौक होना बहुत जरूरी है। आप ट्रेनिंग लीजिए, मशीन तो देखिए ज्यादा पैसों की आती नहीं है, नहीं तो आप जहाँ पे स्टिचिंग का काम हो रहा है वहां पे जाके काम कर सकती हैं। बड़े बड़े दुकानों पे जाके आप काम कर सकती हैं, वहां पे भी जरूरत होती है हेल्पर्स की। फिर बाद में अगर आप अपने घर में खोल रही हैं, आपके अच्छी इनकम आने लगी है, तो आप हेल्पर भी रख सकती हैं। और नंबर तीन है दोस्तों पापड़ का। पापड़ किसको पसंद नहीं होते? पापड़ सबको पापड़ सबको पसंद है। सारे इंडिया में पापड़ खाए जाते हैं। <laughs> पूरे, पूरा भारत पापड़ का दीवाना है। भारत ही क्यों, देश विदेशों में भी पापड़ पसंद किए जाते हैं इंडिया के। और पापड़ बनाना हार्ड जरूर हो सकता है स्टार्टिंग में, लेकिन अगर आपको इसमें महारत हासिल है, आपके हाथों में स्वाद है, तो आप थोड़ा सा ज्ञान लेकर थोड़ा सा सीख कर आप इस व्यवसाय को आगे बढ़ा सकती हैं। पापड़ कई तरीके के बनते हैं, उड़द दाल के, चना दाल के, आलू के पापड़, साबूदाने के पापड़, सूजी के पापड़, कई तरह के पापड़ बनते हैं। तो आपको जिसमें भी इंटरेस्ट है, मतलब जो भी आप बना सकती हैं। और स्टार्टिंग में तो एक पापड़ से स्टार्ट कीजिए, जब धीरे धीरे आपको एक्सपर्ट हो जाए, महारत हासिल हो जाए, तो आप लोगों को काम पे भी रख सकती हैं और आप कई तरीके के पापड़ बना के दे सकती हैं। दुकानों से कांटेक्ट रख सकती हैं, उनसे डील कर सकती हैं, उनकी उन पे उनको अपने पापड़ की सैंपल दे सकते हैं स्टार्टिंग में। लेकिन वही है कि स्टार्टिंग में रेट थोड़ा सा कम रखिए, बाद में फिर आप ज़्यादा रख के इस व्यवसाय को बहुत बड़ा बिजनेस बना सकते हैं। और नंबर फोर है दोस्तों, ट्यूशन पढ़ाना। अगर आपने थोड़ी बहुत भी शिक्षा ग्रहण की है तो आप उन बच्चों को तो पढ़ा ही सकती हैं जो छोटे बच्चे होते हैं। अगर आप देहात में रहती हैं तो वहाँ पे बहुत डिमांड रहती है छोटे बच्चों की, तो हर जगह ही डिमांड रहती है ट्यूशन टीचर की कि भाई तो सभी को जरूरत होती है ट्यूशन की, छोटे बच्चों को स्पेशली। तो आपको अगर आपने अगर ट्वेल्थ तक भी शिक्षा ग्रहण की है तो भी आप एक अच्छी ट्यूशन टीचर बन सकती हैं छोटे बच्चों की। और छोटे बच्चों को दोस्तों संभालना बहुत ही आसान होता है, लेकिन वही है कि उनको संभालने के लिए थोड़ा सा आपको धैर्य रखना होगा, थोड़ा सा आपको प्यार दिखाना होगा, थोड़ा पेशेंस रखना होगा, क्योंकि बच्चे बच्चे होते हैं। नहीं देखिए, ये जितने भी हम व्यवसाय आपको बता रहे हैं, सारी चीजें आप अपने घर से ही स्टार्ट कर सकती हैं। और ट्यूशन ऐसा है कि कहीं पे सीखने की आपको जरूरत नहीं है। जो भी व्यवसाय मैंने आपको पहले बताए हैं उनके लिए तो देखिए ट्रेनिंग की जरूरत होती है, लेकिन ट्यूशन के लिए आपके अंदर कॉन्फिडेंट होना चाहिए और आपके पास शिक्षा होनी चाहिए। शिक्षा ट्वेल्थ बहुत है छोटे बच्चों को संभालने के लिए। और ये भी जरूरी नहीं है कि अगर आपने टेंथ पास किया है या ट्वेल्थ पास किया है तो आप टेंथ के बच्चे को नहीं पढ़ा सकते। वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितने कॉन्फिडेंट हैं कौन सी क्लास को पढ़ाने के लिए, मतलब बच्चों के डाउट्स को क्लियर करने के लिए। वो आपकी शिक्षा के ऊपर निर्भर करता है कि आपने किस तरीके के अपने टाइम में पढ़ाई की है। तो ये सबसे अच्छा व्यवसाय है आप घर से स्टार्ट करने का। और सबसे अच्छी बात है इसमें ज्ञान भी बढ़ता है, हमारी नॉलेज भी आगे बढ़ती है। तो ये बहुत डिमांड में भी रहता है ट्यूशन का। और आप ना जैसे बाकी कुछ पेरेंट्स तो ये चाहते हैं कि भाई उनके बच्चे को ट्यूशन टीचर घर पे ही आके पढ़ाए, उनका चार्ज भी एक्स्ट्रा ही होता है। तो ये चीज़ भी ना बहुत अच्छी है, इसको भी आप स्टार्ट कर सकती हैं। लेकिन वही बात है कि सबसे पहले आपके मन के अंदर होना चाहिए कि हाँ हमें कुछ करना है, हमें अपनी लाइफ में आगे बढ़ना है। तो बिना शौक के और बिना टैलेंट के कोई भी चीज़ हम लाइफ में नहीं कर सकते हैं। तो छोटे बच्चों को आप इस तरीके से पढ़ा सकती हैं। और नेक्स्ट है दोस्तों, जैसे सिटी में अगर आप रहते हो तो दोनों हस्बैंड हस्बैंड वाइफ दोनों ही जॉब करते हैं। होती है कि भाई हमारे बच्चे को कोई संभाल ले, हमारे बच्चे को कोई रख ले। आप एक काम स्टार्ट कर सकती हैं एक हेल्पर के साथ में, वो बच्चों को आपके पास छोड़ के जाएंगे और इसमें बहुत ज्यादा मुनाफा है। लेकिन इसमें ना सावधानी भी बहुत ज्यादा आपको रखनी पड़ेगी छोटे बच्चों के साथ में, क्योंकि वो बच्चे छोटे होते हैं, उन्हें आपको पूरी फैसिलिटीज देनी होंगी, उनका ध्यान रखना होगा, उनका खाने पीने का ध्यान रखना होगा, क्योंकि पेरेंट्स सुबह से कोई दोपहर तक जाता है काम पे, कोई शाम तक जाते हैं।
तो एक क्रच टाइप आप खोल सकते हो छोटे बच्चों के लिए, लेकिन उसके लिए आपको थोड़ा सा पेपर वर्क सब करना होगा, वो आप देख सकते हैं। लेकिन ये व्यवसाय ना बहुत अच्छे हैं, जो कि आप थोड़े से सोच समझ के और थोड़ा सा अपना दिमाग लगा के इन चीज़ों को स्टार्ट कर सकते हैं, लेकिन इनमें बेनिफिट बहुत ज़्यादा है। आप पे अगर किसी का विश्वास एक बार हो गया ना तो वो आपको ही अपॉइंट करेगा, आपको ही बुलाएगा बच्चों के लिए कि भाई हमें आपके यहाँ बच्चे छोड़ने हैं इतने टाइम के लिए। पैसे के लिए कभी वो पीछे नहीं हटते हैं, जितना आप डिमांड करेंगी वो पैसे के लिए कभी भी ना नहीं करेंगे, क्योंकि सबसे पहले वो देखते हैं कि उनका बच्चा आपके यहाँ सेफ है या नहीं है, आप आप बच्चे को अच्छे से रख सकते हैं या नहीं रख सकते। तो इस तरीके के मैंने बहुत सारे सिटीज में देखे हैं कि एक क्रस्ट टाइप खोल लेते हैं, उसमें बच्चे छोटे छोटे बच्चे रहते हैं, उनका खाना पीना सुलाना, तो इस तरीके से काम चलता है। लेकिन सबसे पहले ना आपको बहुत ना बहुत शांत रहना होगा छोटे बच्चों के साथ में। तो ये चीजें आप खोल सकते हैं, कर सकते हैं और अपनी जिंदगी बदल सकते हैं। तो दोस्तों कैसी लगी आपको हमारी वीडियो? अगर आपको हमारी वीडियो यूजफुल लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर फर्स्ट टाइम है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको कौन सा व्यवसाय ज्यादा पसंद आया। तो चलिए दोस्तों, मिलती हूँ नई वीडियो में। Thank you so much for watching my videos. जय श्री कृष्ण, राधे राधे।